C I E T N C E R T presents.
Dictionary of Economics for Schools, Trilingual. अर्थशास्त्र का शब्दकोश विद्यालयों के लिए त्रिभाषी।
मुआशियात की लुग़त स्कूलों के लिए सहल आसानी।
H. Harvesting.
Page 55.
Head count ratio.
Page 55.
Hedging.
Page 55.
High powered money.
Page 55.
High yielding variety seed HYVs.
Page 55.
Histogram.
Page 55.
Horticulture.
Page 55.
Household sector.
Page 55.
Human capital.
Page 55.
Human development.
Page 55.
Human Development Index HDI.
Page 56.
Human Resource.
Page 56.
Hume David.
Page 56.
Let's start with alphabet H. Page 55. H. Harvesting. The process of gathering matured crops from the fields after reaping. Income of rural families depends on harvesting of crops. Harvesting has social importance and is accompanied by seasonal celebrations such as harvest festivals in many regions. फसल काटना पकने के बाद खेतों से फसलों को काटकर इकट्ठा करने का प्रक्रम। ग्रामीण परिवारों की आय फसलों की कटाई पर निर्भर करती है। फसल कटाई का सामाजिक महत्व है और इसके साथ मौसमी उत्सव मनाए जाते हैं, जैसे विभिन्न क्षेत्रों के फसल कटाई संबंधी त्योहार।
फसल की कटाई। खेतों से पकी हुई फसलों को काट कर उठाना और जमा करना। देही खानदानों की आमदनी फसलों की कटाई पर ही मुनहसर होती है। फसलों को काट कर उठा लेने की समाजी अहमियत बहुत ज़्यादा है और मुख्तलिफ मकामात पर बहुत से फसली या मौसमी त्योहार और जश्न फसलों की कटाई और उठाई से ही वाबस्ता हैं।
Head count ratio number of poor in proportion to total population. व्यक्ति गणना अनुपात कुल जनसंख्या के अनुपात में गरीबों की संख्या।
सरशुमारी तनासुब, मजमूई आबादी के तनासुब में गरीबों की तादाद।
Hedging Action on the part of a buyer or seller aimed at reducing risk and safeguarding his or her position against changes in business. Hedging जोखिम कम करने और व्यापार में परिवर्तनों के विरुद्ध अपनी स्थिति को सुरक्षित करने के लिए क्रेता अथवा विक्रेता की ओर से कार्रवाई।
पेशबंदी, किसी भी बेचने या खरीदने वाले का ऐसा अमल जिसका मकसद तिजारत में रौनमा होने वाली तब्दीलियों से अपनी पोजीशन का तहफ़्फ़ुज़ करना और ख़तरात को कम करना होता है।
High powered money. Money issued by the monetary authority which is held as currency or reserves. An increase in high powered money leads to a multiple expansion of the money supply. That is why it is also known as the monetary base. See also money multiplier. उच्च शक्ति मुद्रा मौद्रिक प्राधिकरण द्वारा जारी की गई मुद्रा जिसे करेंसी या कोषों के रूप में रखा जाता है। उच्च शक्ति मुद्रा की मात्रा में वृद्धि होने पर मुद्रा की पूर्ति में बहुगुणित कई गुना वृद्धि होती है। यही कारण है कि इसे मौद्रिक आधार भी कहा जाता है। देखें गुणक मुद्रा।
हाई पावर मनी, ज़र से मुताल्लिक मुक्तदरा की तरफ से जारी किया गया पैसा जिसे करेंसी या रिजर्व की शक्ल में रखा जाता है। हाई पावर पैसे में इजाफा होने पर पैसे की फराहमी कई गुना बढ़ जाती है, इसलिए इसे ज़री बुनियाद यानी मॉनेटरी बेस भी कहा जाता है। नेज़ देखिए ज़री ज़ारिब।
High yielding variety seed HYVS. Seeds developed to increase the production of crops. See also Green Revolution. उच्च उपज किस्म वाले बीज। फसलों के उत्पादन की वृद्धि के लिए विकसित किए गए बीज। देखें हरित क्रांति।
ज्यादा फसल वाले बीज, फसलों की पैदावार बढ़ाने के लिए खास तौर पर तैयार किए गए बीज। नेज़ देखिए सब्ज इनकलाब।
Histogram A continuous frequency distribution represented diagrammatically. It consists of adjacent rectangles where the height of each rectangle is proportional to the frequency in the corresponding class interval. See also frequency polygon.
आयत चित्र आरेख द्वारा प्रदर्शित सतत आवृत्ति वितरण। इसमें आसन्न आयत होते हैं जहां प्रत्येक आयत की ऊंचाई संगत वर्ग अंतराल में आवृत्ति के समानुपाती होती है। देखें आवृत्ति बहुभुज।
Histogram डायग्राम की शक्ल में पेश किया जाने वाला एक मुसलसल ताददी खाका। ये मुतसल मुस्ततीलों पर मुश्तमिल होता है, जिनमें हर मुस्ततील की ऊंचाई तताबकी क्लास इंटरवल की तादद कैंसी के तनासुब में होती है। नेज़ देखिए ताददी कसीर अलाज़ला।
Horticulture the science of cultivating fruits, vegetables, flowers and or ornamental plants. उद्यान विज्ञान फलों, सब्जियों, फूलों और अथवा सजावटी पौधों की खेती का विज्ञान।
बागबानी, फल, सब्जियां, फूल और सजावटी पौधों की काश्त की science.
Household sector Individuals and or families as owner and supply of the factors of production and consumer of final goods and services. परिवार क्षेत्रक उत्पादन के कारकों के स्वामी और पूर्तिकर्ता तथा अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के उपभोक्ता के रूप में व्यक्ति और अथवा परिवार।
Household sector अफराद और ख़ानदान जिनकी हैसियत मालिक की भी हो सकती है, जो किसी पैदावार के अवामिल के सप्लायर भी हो सकते हैं और जो आखिरी अशिया और खिदमात के सारिफ भी हो सकते हैं।
Human capital skills which a person acquires through education, explicit training and or experience, adding to his or her value for production. मानव पूंजी कौशल जो कोई व्यक्ति शिक्षा, स्पष्ट प्रशिक्षण और अथवा अनुभव द्वारा प्राप्त करता है, जो उत्पादन के लिए उसकी उपयोगिता में वृद्धि करता है।
इंसानी सरमाया, वो महारतें जिनका कोई शख्स तालीम, तरबियत और तजुर्बे से इक्तिसाब कर लेता है और जिनसे उसकी पैदावार की कद्र में इजाफा होता है।
Human development process of enlarging people's choices by way of provision or acquisition of better quality of life through education, health care and decent standard of living. Page 56. मानव विकास शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और रहन सहन के उचित स्तर द्वारा जीवन की बेहतर गुणवत्ता की व्यवस्था अथवा प्राप्ति के माध्यम से लोगों के विकल्पों के विस्तार का प्रक्रम।
इंसानी फ़रोग़, तालीम, सेहत और आला मयार ज़िंदगी के ज़रिए ज़िंदगी की बेहतर क्वालिटी को मुहैया करके या उसका इक्तिसाब करके लोगों की पसंद नापसंद के मवाक़े को वसी करने का अमल।
Human Development Index HDI, a composite index of outcome indicators to measure level of social and economic development of a country based on three dimensions: life expectancy at birth, mean years of schooling, and literacy rate and standard of living. The HDI makes it possible to analyze the changes in development levels of different countries over time for the purpose of comparison. HDI is equal to Education Index plus Health Index plus Standard of Living Index divided by 3. मानव विकास सूचकांक HDI तीन आयामों जन्म के समय जीवन की प्रत्याशा, विद्यालय में औसत वर्ष और साक्षरता दर तथा रहन सहन के स्तर पर आधारित देश के सामाजिक तथा आर्थिक विकास के स्तर को मापने के परिणामी संकेतकों का समेकित सूचकांक। तुलना के उद्देश्य से समय के साथ विभिन्न देशों के स्तरों में परिवर्तनों का विश्लेषण करना मानव विकास सूचकांक संभव बनाता है। मानव विकास सूचकांक बराबर शिक्षा सूचकांक जमा स्वास्थ्य सूचकांक जमा रहन सहन के स्तर का सूचकांक भाग तीन।
इंसानी फ़रोग़ का अशारिया। बवक्त पैदाइश इम्कान हयात, स्कूलिंग के औसत साल और शरह ख़वानदगी व मयार ज़िंदगी ऐसे अबाद हैं जिनकी बुनियाद पर किसी मुल्क की समाजी और माशी तरक्की की सतह की पैमाइश के नताइज का जामा अशारिया तैयार किया जाता है। ये इंसानी फ़रोग़ का अशारिया मुख्तलिफ़ मुल्कों की तरक्कियाती सतहों में वक्तन फ़वक्तन होने वाली तब्दीलियों के तज्ज़िए को मुमकिन बनाता है, जिससे मवाज़ने में आसानी होती है। एच डी आई बराबर तालीमी अशारिया जमा सेहत अशारिया जमा मयार ज़िंदगी का अशारिया बटा तीन।
Human resource Population of a country. Population is treated as an asset rather than liability. People as resource is a way of referring to a country's working people in terms of their existing productive skills and abilities. See also Human Capital. मानव संसाधन किसी देश की जनसंख्या जनसंख्या को दायित्व की अपेक्षा परिसंपत्ति माना जाता है। संसाधन के रूप में लोग, देश में काम करने वाले लोगों का उनके वर्तमान उत्पादक कौशलों और योग्यताओं के संदर्भ में उल्लेख करने का एक तरीका है। देखें मानव पूंजी।
इंसानी वसाइल। किसी मुल्क की आबादी आबादी को ज़िम्मेदारी के बजाय एक असासा समझा जाता है। जब हम वसीले के तौर पर इंसान की बात करते हैं तो इससे हमारा मकसूद ये होता है कि वो मुल्क के लिए काम करने वाले लोग हैं और उनके अंदर पैदावारी महारतें और लियाकतें हैं। नेज़ देखिए इंसानी सरमाया।
Hume, David, 1711 to 1776, an English economist who introduced several new ideas around which the classical economics of the 18th century was built. Some of his main ideas include that wealth consists not of money but of commodities, and the amount of money in circulation should be kept in relation to the amount of goods in the market. He also propounded that a low rate of interest is a symptom not of abundance of money, that no nation can keep exporting only for the purpose of gaining bullions, gold, silver, and that each nation has special advantages in terms of raw materials, climate and skills. Hume David 1711 से 1776 एक अंग्रेज़ अर्थशास्त्री जिसने बहुत से नए विचार दिए जिनके आधार पर 18वीं शताब्दी के क्लासिकी अर्थशास्त्र का निर्माण हुआ। उनके प्रमुख विचारों में सम्मिलित हैं। संपत्ति में मुद्रा नहीं, बल्कि वस्तुएँ सम्मिलित होती हैं और परिचलन में मुद्रा की मात्रा को बाज़ार में वस्तुओं की मात्रा के अनुरूप रखना चाहिए। उन्होंने ये भी प्रस्तुत किया कि ब्याज की कम दर मुद्रा की प्रचुरता का लक्षण नहीं है कि कोई भी देश मात्र बुलियन, सोना चांदी प्राप्त करने के उद्देश्य से निर्यात जारी नहीं रख सकता और ये कि प्रत्येक देश के पास कच्चे माल, जलवायु और कौशलों के रूप में विशिष्ट सुलाभ होते हैं।
ह्यूम डेविड 1711 से 1776 एक अंग्रेज़ माहिर माशियात जिन्होंने नए नज़रियात से रोशनास कराया। 18वीं सदी की क्लासिकल Economics उन्हीं के नज़रियात पर मुबनी है।
उनके कुछ नज़रियात इस तरह हैं। दौलत ज़र यानी मनी पर मुश्तमिल नहीं होती, बल्कि अशिया पर मुश्तमिल होती है। और जो ज़री रकम गर्दिश में है, उसे बाज़ार की अशिया की मिकदार के मुताबिक होना चाहिए। उनका ये भी ख्याल था कि सूद की कम शरह ज़री फरावानी की अलामत नहीं है। कोई मुल्क सिर्फ़ सोने चांदी की ईंटों के लिए अपनी बरामद को जारी नहीं रख सकता। और ये कि ख़ाम माल, आबो हवा और महारतों से हर कौम के अपने खुसूसी मफादात वाबस्ता होते हैं।
Trilingual Dictionary. You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh. Subject Coordination Dr. Nirja Rashmi. Project Advice Dr. Bharti Kaushik. Technical Coordination Batilang Lyngdoh. Framework Advice Ajit Horo. Production Coordination Vandana Arimardan. Assistance in Production Kusum Lata. Produced and directed by Vimlesh Chaudhary. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.